गर्मियों का मौसम आ चुका है और मार्केट में कच्छे केरियां भी आ चुके हैं आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मैंगो मिंट शॉट्स की रेसिपी तो ट्राइ करना बनता है हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो माई चैनल तो स्वागत है आपका अपने चैनल नीटू जोम वर्ड में तो आए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं मैंगो मिंट शॉट्स बनाने के लिए मैंने सबसे पहले एक बड़ा आम लिया है और उसको वाश करकर अच्छे से पील कर लेंगे सारे छिलके इसके निकल जाने चाहिए, उसके बाद हम इसके edges को cut कर लेंगे इस तरीके से और उसके बाद हम इस कच्चे आम को इस तरीके से cut कर लेंगे मैंने आम की cutting बिल्कुल roughly chopped किया है, आप अपनी choice के according cut कर सकते है तो यहां पर अब हमारे जो मैंगो है वो बिल्कुल cut होकर ready है, तो आई आगे मैं आपको दिखा दूँ कि मैंने क्या-क्या इंग्रेडियंट्स लिए हैं सबसे पहले मैं आम के बारे में बता दूं मार्केट में कई तरीकी के आम अभी आए वे हैं तो आपको कैसा अच्छा लगता है आप उसके according आम को चुने क्योंकि कभी कच्चे आम जो होते हैं तोड़े से मीठे होते थोड़े से खटे होते है तो आपको किस तरीकी का आम कच्चा अच्छा लगता है उसी टाइप का आम को लेके आए यहां पर मैंने दो हरी मिर्च लिये हैं तो चीली जो है आप अपनी च्वैस के according डाले अधरक का टुकरा दो इंच का अधर आपको अधरक नहीं पसंद है तो आप इसको स्किप भी क सकते हैं यहां पर मैंने मिश्री लिया है यह जो शुगर कैंडी जो आते हैं अगर वह आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप चीनी या फिर हनी का भी यूज कर सकते हैं इस सौट्स में चीनी का कॉंबिनेशन बहुत अच्छा आता है अब यहां पर मैंने जीरा पाउड करते हैं तो सबसे पहले मैंने यहां पर एक प्लेट ले लिया है कोई भी नॉर्मल सा प्लेट ले ले और इसमें वन टी स्पून नमक और वन टी स्पून लाल मिर्च पाउडर अब इन दोनों का यूज क्या है मैं आगे की वीडियो में आपको बताऊंगी अभी फिलाल इस कि एक छोटी चमच जीरा पाउडर चाथाई चमच काली मिर्च पाउडर आधी चोटी चमच काला नमक का पाउडर अध्रक एक इंच का टुकड़ा और यहां पर दो टेबल स्पून मैंने लिया है मिश्री तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम जादा कर ले और इसमें अब हम नीवू का रस बालेंगे तो नीवू का रस मैने आपर एक छोटी चमच लिया है अगर आप नीवू नहीं खाते है या फिर नहीं पसंद है तो आप इसके जगा पर आमचूर पाउडर का यूज़ कर सकते हैं आप इसमें पानी डालूँगी अपने आवस साइड पर रख देते हैं और इसका टोरी को भी मैं एक साइड पर रख दूंगी अब यह जो मैंने नमाक और मिर्ची लिया था इन दोनों को हम मिक्स कर देंगे तो आप चाहें तो वाइट शॉल्ट का भी यहां पर यूज कर सकते हैं मैंने पिंक सॉल्ट का यूज किया है अ सब्सक्राइड इस तरिक से स्पून से दिरे दिरे करकर हम इस वाले ग्लस में डालते जाएंगे और इसको अच्छे से फिल कर देंगे यह यूनिक स्टाइल का आप एक बर सौट ज़रूर ट्राई करें तो यह देखिए एक ग्लास रेडी है मैं इस तरीके से से पर tastes से मैं आपके घर में कोई गेस आजाहिं तो यह सारा प्रोसेस करकर आप रख सकते हैं या फिर आपके घर में पार्टी हो तो सेम प्रोसेस कर check अब मैंने यहां पर एक now glass लिया है और इसमें मैं डालूँगी soda, तो आप चाहें या फिर आप Sprite का भी यूज कर सकते हैं, इसको पूरा वाले glass इसके एंदर ड्लीत में दालेंगे तो इसमें बूल यहां दाल दिया necesit weatgh, यहां पर हमारे mango mint मैंगो मिन्च शोट रेदी टु ड्रिंग अगर आपके घर में कोई गस्त आ रहे हैं तो इस तरीके से मिन्ट लीफ को डाले और लेमन और अदिक से इस तरीके से गार्णिश करें और यह जटपट से हमारे मैंगो मिन्च शोट यह बनकर रेडि हैं बहुत ही टेस्टी और अम साथ तब तके लिए टेक केर बाबाई